ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तो एश्प्रो समाधान यूट्यूब जेनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तो आज एकी से वीडियो में हम बात करने वाले हैं 15 अक्टूबर मंगलवार के रासी फल के बारे में की हा दिन तो लारासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशी वालों के लिए मंगलवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आपके वित्ते इस्तिती में काफी सुधार आ जाएगा कुछ नया सुरू करने के लिए आज का समय आपके लिए बहुती अनुकूल है आपकी महनत वे प्रियास के सार्थक परिणाम आज आपके सामने आएंगे विवायोग्य लोगों के लिए किसी अच्छे रिष्टे संबंदित बात चीत घर में सुरू हो सकती है दोस्तो समाज वे रिष्टेदारों में आपके प्रभाव साली व्यक्तित्व वे सरल स्वयभाव की वज़े से मान प्रतिष्टा बनी रहेगी समय कुछ मिला जुला प्रभाव आज आपके लिए लेकर आने वाला है परन्तु उसे बहतरिन बनाना आपका काम है कुछ समय से नजदी के रिष्टेदारों के बीच जो गिलेश शक्वे चल रहे थे आज वे किसी के माध्यमता से दूर हो जाएंगे और रिष्टे में दोबारा मधुर्त आएगी परतिष्ट लोगों से मेल जोल बड़ेगा जो आपके लिए भविष्टे के लिए बहुती लाबदायक साबित होगा धार्मिक इस्थल में जाने का आज प्रोग्राम बनेगा जिससे बहुत अधिक शान्ती और हलका आप महसूस करेंगे घर में सुक्षविदा संबंदित वस्तू के भी खरीदारी होगी कोई कीमिती उपवार भी आज आपको मिल सकता है विध्यार्तियों को अपनी नोकरी संबंदित किसी छेत्र में इंटर्व्यू में सफलता के योग बन रहे हैं इसलिए पूरी महनत से अपने कारे पर प्रियासरत रहें अपने उसूलों और सिध्धान्तों से किसी भी प्रिकार का समझोता आप ना करें प्रभावसाली वे प्रतीबावान लोगों के साथ में अधिक समय व्यतित करें इससे आपके आत्म बल वे आत्म विश्वास में वरत दी होगी तथा नकारात्मक विचार दूर होंगे भाग्या से अधिक अपने कर्म पर आज विश्वास रखें दिन आपके लिए आज का बहुती अच्छा है दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो किसी परिवारिक मसले को लेकर भाई बहनों के बीच कहा सुनी हो सकती है घर के बुजरगों की सला से संबंदों को खराब होने से बचाएं धर्म के नाम पर कोई आपका नुकसान कर सकता है इसलिए स साफधान रहें घर के किसी बुजरगों के स्वास्त को लेकर भी आज चिंता रहेगी डॉक्टर के पास भी जाना पड़ सकता है दोस्तो साती साथ आपको भी अपने स्वेभाव से एगो को खत्म करना होगा जिससे प्रेसानिया जल्द ही हल होंगी किसी भी योजना पर कार करने से पहले उस पर अच्छी तरे से विचार आप हवश्य करें किसी दुखत समाचार मिलने से कुछ समय के लिए मन में उदासी और नकारत्मक विचार उठ सकते हैं परंतु आप जन्द ही सहज हो जाएंगे विध्यारती वर्ग पढ़ाई की अपेक्छा फाल्तु गलत फ रही है घर में भी छोटी सी बात पर एक कारण ही तनाव उत्पन हो सकता है इसलिए जादा क्रोध करने से बचें दोस्तो सामाजिक गति विदियो पर अधिक ध्यान ना देने की वज़े से कुछ नजदी की लोग आप से नाराज रह सकते हैं परंतु इन बातों पर ध्यान ना देकर आप अपने कर्म पर लगे रहें परंतु घर के वरिष्ट लोगों का मान सम्मान अवश्य से बना कर रखें दोस्तों बात कर लेते हैं जापकी लव लाइफ के शिरहने वाली हैं दोस्तों जीवन साती की भवनाओं का आप सम्मान करें इस से संबंद और अधिक संबंद मर्यादा पूर्ण रखें किसी विपरीत लिंगी मित्र के अचानक ही मिलने से आपको आश्चर जनक प्रसन्नता महसूस होगी घर परिवार का वातावरन आज बहुती शुकद रहेगा पती पतनी का आपसी सयोग घर में शुक्षांती बना कर रखेगा प्रेम संब संबंदों के भी आने वाले समय में विवा में परिणित होने के पूर्ण रूप से योग बन रहे हैं जीवन साती का आपको आपके कारों में पूर्ण रूप से श yaug प्राप्थ होगा तथा घर में भी शकारात्मक वातावरन बना रहेगा दूस्तों साती साथ अपनी व्य रिस्पेक्ट और अधिक बढ़ेगी दोस्तों बात कर लेते हैं जा आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तों वैवसाय में अभी वरतमान परिस्थितियां का प्रभाब बन रहा हैं धन संबंदित लेने दिन में बहुत अधिक आप सावधानी रखें क्योंकि ध तो आज उस कारे को बहुती गंभीरता से अंजाम दें इससे आपको भैतरीन रिजल्ट प्राप्त होंगे दिन आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा नोकरी में भी नई संभावनाएं मिलने की उम्मीद हैं दोस्तों साती सात कारे छित्र में दूसरों के हस्तोषेप से क साती सात नोकरी पेशा व्यक्ति भी नौफिस में पॉल्टिक्स के सिकार हो सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तों साती सात आज आप किसी कारणों से कारे छित्र में अधिक समय नहीं दे पाएंगे परंतु सेयोगियों और करमचारियों का आपको उचित सपोर्ट मिल अभी आपके द्वार खट खटा रही हैं इसलिए प्रते कारों को आप आज बहुती गंभीरता से लें नोकरी पेशा व्यक्तियों को भी उनकी कार्य छमता के लिए प्रोतसान प्राप्त होगा जिसकी वज़े से उनका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तों आज आपका स्वास्त बहुती उत्थम रहेगा तथा आप उरजा से भरपूर रहेंगे आज आप अपने आपको काफी तंदुरुस्त और तनाव मुक्त महसूस करेंगे या दोस्तों आज का समय आपके स्वास्त के ये विशे शुपाई क्या है दोस्तों आज आप शनान आदिश निर्वत रहोने के बाद पीपल के ग्यारा पत्ते लें इसके बाद इन ग्यारा पत्तों को आप साफ जल से धोले या फिर गंगा जल से धोएं इसके बाद आप इन ग्यारे पत्तों पर चंदन या फिर कुम कु पित कर दें और साथ इसाथ अपनी मनो काम नए मांगे जा दोस्तो इतना करने मातर शेही भगवान बजरंग बली बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परेशने चल रही हैं समस्त परेशने उकंत करेंगे और आपके जीवन में खुस्यां खुस्यां होंगी जा दोस्तों आप इस प्रिकार इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान बजरंग बली का आश्रवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै बजरंग बली अवश् धन्यवाद